नमस्ते, आज मैं आप लोगों को कहानी सुनाने जा रही हूँ gaadiwan. और इससे पहले class nine, class ten, Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका मैं सारा वीडियो बना चुकी हूँ। फुल एक्सप्लेनेशन, समरी और क्वेश्चन आंसर, उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो कहानी शुरू करते हैं। gaadiwan. पिताजी का पत्र पढ़कर खुशी तो हुई, किंतु आश्चर्य भी कम नहीं हुआ। अभी केवल दो ही महीने तो हुए थे मुझे घर से आए, तब मुझे गिरीश भैया के विवाह की गंध भी नहीं मिली थी घर में। आज पिताजी का पत्र आया, अट्ठाईस अगस्त को विवाह निश्चित हुआ है, शीघ्र चले आओ। मैं समझ नहीं पा रहा था कि इतनी शीघ्रता से सारे कार्य कैसे हो गए। मेरे भीतर खीज उत्पन्न हुई, यह भी कोई मजाक है? अभी अभी दो महीने घर पर बिताकर आया था, अब फिर चले जाओ। ऐसे एमए की पढ़ाई का कोई मूल्य ही न हो। फिर हॉस्टल को छोड़कर जाना तो आसान नहीं, कितने ही अधिकारियों से अनुमति लेनी पड़ती है, कितनों को सूचना देनी पड़ती है। मुझे क्रोध सा आया पिताजी पर, गिरीश भैया पर भी क्रोध आ रहा था। भला यह कोई ढंग है विवाह कराने का? किससे हो रहा है विवाह? पिताजी ने कुछ लिखा नहीं था और मेरे जानने में कहीं बातचीत चल नहीं रही थी जो मैं किसी निष्कर्ष पर पहुंच सकता। इतनी शीघ्र ही जाने का अर्थ है कि सब कुछ गिरीश भैया की इच्छा से ही हुआ है। जब मेरा ध्यान गिरीश भैया की इच्छा पर रुका तो मुझे घर पर व्यतीत की गई उन छुट्टियों की कितनी ही बातें याद आ गई। गिरीश भैया अपने घर में ही, ही नहीं, परिचित परिवारों में भी अपनी बातों के लिए प्रसिद्ध थे। वास्तव में बातें करने की कला आती थी उन्हें। बातें क्या करते थे, मीठी चुटकियां लेते थे। उनकी प्रत्येक बात में वाक्यार्थ के अतिरिक्त एक अर्थ भी होता था। यही कारण था कि स्वभाव में कुछ कुछ उदंडता भी आ गई थी। स्पष्ट बात मुंह पर कह मारते थे, पर श्रोता को क्रुद्ध होते मैंने कभी नहीं देखा, चाहे बात कितनी ही कटु कटु क्यों न हो। वे स्वयं इसे मक्खन लगाकर छुरी मारना कहते थे। बातें करते हुए कुछ इस प्रकार जरा सा हंस देते कि सुनने वाला समझ ही न सकता था कि वे सच बोल रहे हैं या मजाक कर रहे हैं। इसलिए कभी-कभी उनकी बातों को गंभीरतापूर्वक नहीं भी लिया जाता था। यह सब कुछ पहले मैं भी जानता था, पर इन छुट्टियों में मैंने कुछ नई बातें भी देखी थी। जिस मकान में हम रहते हैं वह बहुत बड़ा है। उसमें उसमें कितने ही हिस्से बने हुए हैं। वास्तव में वह मकान किराया वसूल करने के विचार से ही बनाया गया था। हम जिस निचले भाग में रहते हैं, उसी के ठीक ऊपर वाले भाग में इस बार एक नया परिवार आया था। इस विषय में मेरी जानकारी सीमित थी, क्योंकि मैंने कभी भी जानने की चेष्टा नहीं की थी। उस दिन रविवार था। मैं गिरीश भैया और परेश भैया बैठे ताश खेल रहे थे। हम तीनों ही गंभीरतापूर्वक खेल में लगे हुए थे। बात यह थी कि गर्मी के मारे काम कुछ हो नहीं रहा था। ऐसी स्थिति में समय बर्बाद करने की भावना मन से हटने के लिए, हटाने के लिए हम सारी शक्ति ताश खेलने में ही लगा रहे थे, ताकि संतोष रहे कि हम बेकार नहीं हैं। सहसा गिरीश भैया ने पत्ते फेंक दिए। क्यों? परेश भैया ने उसकी ओर देखा। अब खेलने को मन नहीं करता तो क्या करोगे और? परेश भैया ने कहा। गाना गाऊं? जाने क्यों गिरीश भैया के अधरों पर धृष्टतापूर्ण मुस्कान आ गई। मेरे ख्याल से संगीत और गिरीश भैया में पैदाइशी वैर था। मैंने बहुधा उनके मुख से सुना था कि वे सब कुछ कर सकते हैं पर गा नहीं सकते। बात भी सच थी। जब कभी वे गाते तो यही कहना पड़ता था कि मत गाइए, और इस बात से अनभिज्ञ वे भी नहीं थे। कोई कितना ही अनुरोध क्यों न करे, कितना ही जोर क्यों न लगाए, पर वे गाते कभी नहीं थे। और यह कैसी विचित्र बात कि स्वयं ही गाने का प्रस्ताव कर रहे थे। पर परेश भैया ने कोई आश्चर्य नहीं दिखाया और गाओ कहकर वे भी हंस पड़े। गिरीश भैया ने गाना नहीं, चीखना आरंभ कर दिया। अपनी हर आह एक तूफान है, ऊपर वाला जानकर अनजान है। गाने में कोई विशेषता नहीं थी। विशेषता उत्पन्न करने की चेष्टा भी वे नहीं कर रहे थे, पर उनकी एक उंगली बड़ी भावपूर्ण मुद्रा में ऊपर उठ गई थी। मैंने आश्चर्य से देखा, उंगली सीधी न उठकर एक विशेष कोण पर झुकी हुई थी। शायद यह ऊपर वाले एक विशेष कमरे की ओर संकेत था। परेश और गिरीश भैया दोनों ही हंसने लगे। गाने का कार्यक्रम आगे न बढ़ सका। मैं समझ नहीं पाया कि बात क्या है, पर इतना जान गया कि कुछ न कुछ तो अवश्य है। क्या बात है भैया, मैंने पूछा। बता दूं गिरीश? परेश भैया बोले। मुझे लगा भेद गिरीश भैया का ही है, तभी तो उससे पूछा जा रहा है। बता दो। गिरीश भैया अभी भी मुस्कुरा रहे थे। बात यह है, परेश भैया बोले कि गिरीश ऊपर वाले के पास पुकार भेजता है और ऊपर वाला है कि सुनता ही नहीं। गिरीश भैया कब से भक्त हो गए? मैं आश्चर्य से बोला। नहीं समझे? परेश भैया बोले। नहीं, मैं सिर हिलाया। और फिर परेश भैया ने खुलकर बताया कि ऊपर वाले भाग में रहने वाले परिवार में एक लड़की थी, शांति। गिरीश भैया उसी के पास जाकर भेजते रह, रहते थे।
वह ज़्यादातर किनारे वाले कमरे में पढ़ती थी, इसलिए गिरीश भैया जब भी ये पंक्तियाँ गाते उस कमरे की ओर उंगली का संकेत अवश्य कर देते ताकि कोई भ्रम भी न हो रहे। धीरे धीरे मुझे और भी बातों का पता चला। भैया उसे शांति कहकर तो पुकार नहीं सकते थे, क्योंकि भेद प्रकट हो जाने का भय था, इसलिए उसे विशेष में जब भी चर्चा करनी होती तो शांति का अंग्रेजी अनुवाद पीस कर, कर देते थे। भैया की प्रकृति तो मैं अच्छी तरह जानता था, किंतु वे किस सीमा तक जा सकते हैं यह मैं उसी दिन देखा। हमारे ऊपर वाले खन्ना साहब आए हुए थे। कमरे में गिरीश भैया के अतिरिक्त मैं, परेश भैया और पिताजी भी थे। बातें अधिकतर विश्व युद्ध को लेकर ही चल रही थी। यदि तीसरा विश्व युद्ध छिड़ गया तो मानवता की क्या दुर्गति होगी, यह सोचकर हम कांप कांप उठते थे। यही कारण था कि कमरे का वातावरण काफी गर्म हो गया था। बातें अधिकतर पिताजी और खन्ना साहब में ही हो रही थी। परेश भैया कभी कभार दो चार शब्द बोल लेते थे और मैं तथा गिरीश भैया मौन ही थे। सहसा गिरीश भैया प्रथम बार बोले, I love peace, मैं शांति चाहता हूँ। मैंने देखा उनके अधरों पर मुस्कान थी। पिताजी और खन्ना साहब ने इस वाक्य को अपनी बातों का ही एक अंग समझा था, पर मैं और परेश भैया वास्तविक अर्थ समझकर अपनी हंसी को रोकने की चेष्टा कर रहे थे। खन्ना साहब उसी मूड में बोल रहे थे, यह my dear, you must have peace in your life. हाँ बेटे, तुम्हें जिंदगी में शांति चाहिए ही। गिरीश भैया ने परेश भैया को आंख मारी। मेरी हंसी थी कि रुक ही नहीं रही थी। अंत में मैं उठकर बाहर चला आया। यह सब देखकर भी, देख सुनकर भी पहले मैंने बात की गंभीरता का अनुभव नहीं किया था, क्योंकि गिरीश भैया ऐसी कोई न कोई फुलझड़ी रोज ही छेड़ा करते थे। बाद में मुझे परेश भैया से मालूम हुआ कि इस बार की यह फुलझड़ी कुछ मतलब भी रखती है। गिरीश भैया वास्तव में शांति की ओर आकर्षित थे। यही नहीं, वे इससे विवाह करने को भी तैयार थे, किंतु एक बाधा थी। खन्ना साहब हमारी बिरादरी के नहीं थे और पिताजी के समान पुराने विचारों वाला व्यक्ति बिरादरी से बाहर शादी करने पर किसी प्रकार तैयार न, न होता। हम तीनों भाइयों में इस विषय को लेकर काफ़ी सोच विचार हुआ था और अंत में परेश भैया ने पिताजी को मनाने का उत्तरदायित्व तो अपने कंधों पर ले लिया था। आज यह पत्र आया कि गिरीश भैया के विवाह का। अन्य किसी सूचना के अभाव में मैं सोच सकता था कि भैया की बात मान ली गई होगी, तभी तो यह सब इतनी जल्दी हो गया, नहीं तो पिताजी का ढंग दूसरा ही है। उस ढंग के अनुसार तो बात पक्की करने में छह महीने लग जाते। पहले लड़की वाले लड़के के पिता से बात करें, पिता विचार करें, फिर लड़की वाले देखने आए और लड़के वाले लड़की को देखने जाएं। बात पक्की होने पर दहेज की समस्या।
पिताजी अपने किसी पुत्र के विवाह में दस हजार से कम लेने को तैयार नहीं थे। पेरेस भैया की शादी में तो उन्होंने बारह हजार गिनवा लिए थे। अब यदि गिरीश भैया का विवाह शांति से हो रहा था तो यह पेरेस भैया की बहुत बड़ी जीत थी। परेश भैया हमारे परिवार के सबसे बड़े और शायद प्रथम क्रांतिकारी थे। उन्होंने अपने विवाह में काफ़ी कोलाहल किया था, दहेज नहीं लिया जाए, पर पिताजी के सामने चली नहीं थी। अपने विवाह के पश्चात उन्होंने प्रतिज्ञा की थी कि वे अब मूर्ति भंजक रूप धारण करेंगे और इस परिवार में से सारी कुरीतियों को उखाड़ फेंकेंगे, सारी जड़ परंपराओं का खंडन कर देंगे। इसलिए उन्होंने सर्वप्रथम गिरीश भैया की शादी बिरादरी से बाहर कराने का बीड़ा उठाया था। उनका विचार था कि बिरादरी से बाहर विवाह करने पर पिताजी दहेज के लिए भी जिद नहीं कर सकेंगे, पर मुझे उनकी शक्ति पर विश्वास नहीं था। पिछली बार जब अपने अविश्वास की बात मैंने भैया से कही थी तो वे उबल पड़े थे। क्यों सोचते हो ऐसा तुम? इसलिए भैया कि पिताजी मानेंगे नहीं। पर मैंने देखा भैया काफ़ी बदले हुए थे। उनमें आत्मविश्वास पहले से अधिक आ गया था, दृढ़ता भी थी और साथ ही साथ वे बातों को राजनीतिक नेताओं के समान उपमानों और उपमाओं और रूपकों के द्वारा स्पष्ट करना भी सीख पाए थे। पिताजी मानेंगे कैसे नहीं? भैया बोले, देश बदल रहा है, समाज बदल रहा है, पिताजी कैसे नहीं बदलेंगे? तुम देख नहीं रहे अब युग कितना आगे निकल गया है। इस जेट जहाज के युग में हम पुरानी गाड़ी पर पुरानी गति से तो नहीं चल सकते। हमारे समाज की गाड़ी भी बदल गई है, उसकी मशीन बदल गई है, उसके पुर्जे बदल गए हैं, तो चाल कैसे पुरानी रहेगी? आपने अपने विवाह में क्यों नहीं कहा था यह सब? मैंने उन्हें चिढ़ाने की चेष्टा की। मैं उस समय छोटा था और फिर अपने विवाह में स्वयं मैं कैसे लड़ता। वे थोड़ा रुककर बोले, और यह तुम कैसे कह सकते हो कि अपने विवाह में मैंने कुछ कहा ही नहीं था? हाँ, अपनी बात मनवा नहीं सका था। इस बार आप मनवा लेंगे। मैंने जैसे अपना अविश्वास प्रकट किया। क्यों नहीं, भैया दृढ़ थे। इस बार मेरी नहीं, गिरीश की शादी है, मैं खुलकर बोल सकता हूँ। तुम नोट कर लो, हमारे समाज की मशीन बदल गई है, अब गाड़ी नई है। गिरीश उसी सम गिरीश उसी नए समाज का अंग होने के कारण नई गाड़ी का अंग है और यह नई गाड़ी अब न तो पुरानी गति से चलेगी और न ही पुराने रास्तों पर चलेगी। मैं भैया की दृढ़ता के सम्मुख ठहर न सका। यही कारण था कि उनकी बात मैंने स्वीकार कर ली और मजाक में ही गिरीश भैया का नाम नई गाड़ी रख दिया। कई दिनों तक हम सब उन्हें इसी नाम से पुकारते रहे।
आज मैं सोच रहा था कि परेश भैया की वह दृढ़ता खोखली नहीं थी। उन्होंने वास्तव में पिताजी को मना लिया होगा, तभी तो गिरीश भैया का विवाह बिरादरी से बाहर हो रहा था। सहसा मुझे लगा कि यदि मुझे गिरीश भैया के विवाह में पहुंचना है तो आज से ही जाने का प्रबंध करना पड़ेगा। तैयारियों में दो तीन दिन लग ही जाएंगे। मैं जाने की तैयारियां भी करता रहा और साथ ही साथ कल्पनाओं के ताने बाने भी बुनता रहा। एक बात मैंने सोच रखी थी कि मैं गिरीश भैया को अब नई गाड़ी नहीं, सफल गाड़ी, नई गाड़ी कहूँगा तथा नई भाभी को भी भाभी के स्थान पर पीस शांति भाभी कहकर ही पुकारूंगा। दो दिन पश्चात जब मैं घर पहुंचा तो मेरी कल्पनाओं के ताने बाने बिखर गए। पहली ही बात से मुझे जोर का झटका लगा। गिरीश भैया का विवाह ऊपर वाली लड़की शांति खन्ना से नहीं हो रहा था, यह विवाह कहीं अपनी ही बिरादरी में हो रहा था। परेश भैया ने बहुत प्रयत्न किया था, किंतु पिताजी किसी प्रकार भी मानने को तैयार नहीं थे। भैया को प्रत्येक पग पर झुकना पड़ा था और उन्होंने बार बार झुककर समझौता किया था। यह विवाह पिताजी की ही इच्छा से हो रहा था और सबसे बड़ी बात थी कि दहेज भी लिया जा रहा था। परेश भैया की बात तो मैं जानता था, पर मुझे आश्चर्य हुआ कि गिरीश भैया कैसे मान गए। वे परेश भैया के समान न तो घोषणाएं करते थे न भविष्यवाणियां, पर मैं जानता था वे अधिक दृढ़ दृढ़ थे, हंसते रहते थे, प्रत्येक बात को मजाक में टालते थे, पर रहते थे अपनी बात पर। इस बार जिस रूप में मैंने उन्हें देखा उससे पता चला कि शांति के प्रति उनका अनुरोध कितना गंभीर था। लगता था जैसे टूट गए हों, जैसे दूध में एक बूंद विष के पड़ जाने से सारा का सारा दूध विषैला हो गया हो। बातें अब भी वे करते थे, हंसते भी थे, पर हंसी बड़ी रूखी सी कटुता लिए हुए। बातें अब भी थी, पर संपूर्ण नहीं, व्यंग्यपूर्ण। मुझे लगा कि उनके भीतर विष का स्रोत उबल रहा है और इस उसी विष को उगल उगल कर वे दूसरों को जलाने के प्रयत्न में लगे हुए हैं, मानो अपनी असफलता का प्रतिशोध ले रहे हों। और तो और अब वे परेश भैया पर भी छींटे कसने में संकोच नहीं करते थे। भैया, आपने पिताजी से कहा क्यों नहीं अपनी इच्छा के विषय में? मैं अंत में गिरीश भैया से पूछ ही बैठा। जरा संकोच कर गया और क्या। वे बहुत उदास होकर बोले। मैंने उनकी विशेष आवश्यकता भी नहीं समझी, क्योंकि मुझे विश्वास था कि परेश भैया इस नई गाड़ी को पुरानी राह पर नहीं चलने देंगे। उनके अधरों पर फिर विष बुझी मुस्कुराहट थी। पिताजी नहीं माने? मैं तनिक आवेश में बोला। तो आपने विद्रोह क्यों नहीं किया? स्वयं विवाह क्यों नहीं कर लिया? घर छोड़कर चले क्यों नहीं गए कहीं? आप बड़े निर्बल निकले भैया। तुम देर से आए रमेश धीरे से बोले।
मुझे तुम्हारी आवश्यकता पहले थी। मेरी क्या आवश्यकता थी? मैंने पूछा। परेश की भैया की बात मा, मानने से पिताजी ने जब इनकार कर दिया तो मैंने भी विद्रोह की ही बात सोची थी। लेकिन जानते हो, संस्कार की जड़ें बहुत गहरी हैं। अकेले साहस नहीं पड़ा। तुम होते तो शायद कुछ न कुछ कर ही बैठता। मैं नहीं था तो क्या हुआ? मेरा आवेश समाप्त नहीं हुआ था। परेश भैया थे, वे तो सुधारवादी हैं, समाज को बदलने के स्वप्न देखते हैं। उन्होंने ही तो सब कुछ समाप्त कर दिया। गिरीश भैया बहुत धीरे से बोले, जब पिताजी नहीं माने तो परेश भैया ने पिताजी का पक्ष लेकर उल्टा मुझे ही समझाना आरंभ कर दिया था कि मैं अपनी जिद छोड़ दूं। जानते हो उन्होंने मुझे क्या वचन दिया था? क्या? मैंने पूछा। उन्होंने कहा था, गिरीश, यदि तुम पिताजी की इच्छा से बिरादरी में ही विवाह कर लो तो मैं वचन देता हूँ, अन्य कोई भी कुरीति नहीं होने दूंगा। न दहेज लिया जाएगा, न कुछ और मांगा जाएगा, न विवाह में शराब ही पी पिलाई जाएगी। पिताजी ने मान लिया यह सब? मैंने पूछा। कहाँ मानते हैं? गिरीश भैया के स्वर में चित्कार छिपा था। परेश भैया यह भी न मनवा सके। अब कहते हैं दहेज उतना ही लिया जाएगा जितना विवाह में हमारा व्यय होगा, मतलब खर्च होगा। मैं गिरीश भैया की अवस्था समझ रहा था। जब लड़की चुनने में ही उनकी इच्छा के अनुसार काम नहीं किया गया तो वे और किसी भी बात में हस्तक्षेप क्यों करें। वे सब कुछ देख रहे थे, भीतर ही भीतर जल रहे थे, किंतु तटस्थ थे, कुछ कहते नहीं थे। परेश भैया से भी मेरी बातें हुई। मैंने देखा वे आशावादी राजनीतिक नेताओं के समान अब भी आशापूर्ण थे। वे गिरीश भैया के समान हारे थके हुए से नहीं लगे। वे अपने ढंग से अब भी काम में लगे हुए थे। मेरे पूछने पर उन्होंने अपनी हार नहीं मानी। वे फिर अपनी गाड़ी के रूपक पर उतर आए, कहने लगे, तुम लोग जो चाहते हो वही मैं भी चाहता हूँ। मैं भी इन कुरीतियों को समाप्त करना चाहता हूँ। मैंने तुमसे नई गाड़ी की बात कही थी, पर अब मैं सोचता हूँ कि सारी की सारी गाड़ी सर्वथा नई नहीं हो सकती। कुछ पुर्जे पुराने रखने ही पड़ेंगे, नहीं तो गाड़ी चलेगी नहीं। आपका तात्पर्य क्या है? मैंने स्पष्ट बात सुननी चाहिए। देखो देखो भैया बोले, सारी बुराइयां तो एक साथ समाप्त नहीं हो सकती। गिरीश को दुख हुआ है मैं जानता हूँ, पर इतना क्या कम है कि पिताजी दहेज में दस बारह हजार रुपये न लेकर उतने ही रुपये ले रहे हैं जितने विवाह में खर्च होंगे। विवाह की खुशी में पी जाने वाली शराब में भी हजार पंद्रह सौ रुपये बर्बाद नहीं होंगे। बोलो, यह क्या कम है? मुझे स्वीकार करना पड़ा कि यह कम नहीं है, हमें इसी से संतुष्ट हो जाना चाहिए। फिर सप्ताह भर किसी से कोई बात न हो सकी। घर में कोलाहल सा मचा हुआ था। लड़के की शादी में वास्तव में कार्य तो कुछ अधिक नहीं होता, किंतु अतिथि इतने आए आ गए थे कि घर में तिल धरने को स्थान नहीं रहा था।
पिताजी ने शायद ही किसी रिश्तेदार को छोड़ा होगा। सारे के सारे नाते रिश्तेदार बुलाए गए थे। दूर दूर से लोग आए थे और यह मुझे दूसरे ही दिन मालूम हो गया था कि उन सारे अतिथियों को आने जाने का किराया पिताजी ही दे रहे थे। मुझे लगा ये सब खर्च बढ़ाने के ही ढंग हैं। इस खर्च का भेद तब खुला जब हम गिरीश भैया की ससुराल पहुँचे। वहाँ पिताजी ने परेश भैया के साथ अपने समझौते के अनुसार गिरीश भैया के ससुर के सम्मुख दस हजार की मांग रख दी। यह दस हजार पिताजी के हिसाब से विवाह खर्च भर ही था, जिसमें चार हजार रुपये अतिथियों के आने जाने का किराया और एक हजार रुपया शराब का भी था। सारी बातें जानकर मैंने गिरीश भैया की आंखों में देखा, उनमें तीव्र वेदना जड़ सी होकर बैठ गई थी। वे कुछ बोले नहीं, केवल तनिक सा मुस्कुराए। मुझे लगा उनकी मुस्कान में छिपा हुआ विष बहुत तीव्र हो उठा है। मैंने परेश भैया से उन अनेक बार बातचीत करनी चाहिए, किंतु अवसर ही न मिला। वास्तव में मैं देखना चाहता था कि वे सब अपनी नई गाड़ी को किस रूप में देख रहे हैं, पर उस धक्का चौकड़ी में एक मिनट के लिए भी एकांत पा जाना कठिन था। विवाह की रीतियां होती रही और समय बीतता गया। मिलनी हुई, समधी मिले, कन्या ने वर के गले में माला डाल दी, फेरे हुए और एक अनजान लड़की हमारी नई भाभी बन गई। ऐसे समय में किसी को एक मिनट का भी अवकाश नहीं था और समय था कि दौड़ता जा रहा था। दूसरे दिन विदाई का अवसर भी आ गया। विदाई की तैयारियां हो रही थी और पिताजी दहेज का सामान बंधवा रहे थे। सहसा मैंने देखा उनकी आंखों में लाल डोरे खींचने लगे। स्पष्ट ही उन्हें दहेज का सामान अपर्याप्त सा लगा था। वास्तविक बात का कुछ कुछ आभास मुझे पहले ही मिल चुका था। गिरीश भैया के ससुर का कहना था कि दस हजार नगद देकर अधिक सामान दहेज में देने की सामर्थ्य उनमें नहीं है और पिताजी का विचार था कि इतना कम सामान देकर उनका अपमान किया गया है। फिर भी पिताजी मौन ही रहे, यद्यपि उनकी आंखों में डोरे लाल ही रहे। बारात विदा हो गई थी और इधर की रीतियां आरंभ हो गई थी। वर और कन्या गृह प्रवेश कर रहे थे। गृह प्रवेश के समय ससुर की ओर से बहू को कुछ दिया जाता था। थी तो मात्र रीति ही, इसलिए बहुधा ससुर घर की चाबियां ही बहू को दे डालते और इस प्रकार उनका अधिकार अपने घर में स्वीकार कर लेते। जब ससुर की बारी कुछ देने की आई तो माताजी ने चाबियों का गुच्छा पिताजी के हाथ में दिया, बहू को दे दीजिए। सहसा पिताजी की आंखों में डोरे सुर्ख हो उठे। बोले, क्यों दूं चाबियों का गुच्छा इसे? क्या लेकर आई है यह? फटे पुराने कपड़े और थोड़ा सा कचरा। मैंने देखा सुनने वाले सन्न थे। स्पष्ट ही ऐसे समय में ऐसे कटु वाक्यों की अपेक्षा किसी व्यक्ति से नहीं की जा सकती थी।
मेरे तो सिर से पैर तक सारे शरीर में ज्वाला सी धधक रही थी। मैंने देखा, नई भाभी जो अब तक कपड़ों में लदी हुई एक गठरी सी लग रही थी, जिसने एक बार भी गर्दन तक सीधी नहीं की थी, कुछ तन गई थी, सीधी हो गई थी। मुझे लगा भाभी कुछ कहेंगी, पर कुछ कहा नहीं भाभी ने। केवल एक बार देखकर ही रह गई। कहती क्या, कहने की स्थिति में ही नहीं थी वह। मेरी आंखें परेश भैया को ढूंढ रही थी। बड़े क्रांतिकारी बनते हैं, समाज सुधारक हैं, घर तो सुधारा नहीं जाता और विश्व भर का ठेका लिए घूमते हैं। यदि और कुछ नहीं कर सकते तो भाभी के इस अपमान का विरोध विरोध तो कर ही सकते थे। पहले वह कुछ भी नहीं, कुछ भी हो रही हो, कैसी भी रही हो, किसी की भी बेटी रही हो, अब तो हमारी थी। पिताजी का सारे अतिथियों के सम्मुख इस प्रकार कहना उचित था क्या? मैं भी परेश भैया को खोजता हुआ वहां से हटाया। भैया मुझे एक कमरे में चुपचाप बैठे हुए मिले। मैं जिस क्रोध में भरा हुआ आया था वह न रह सका। भैया वैसे ही नहीं थे जैसे हुआ करते थे। उनका आशावादी रूप मेरे सम्मुख नहीं था। वे तो गिरीश भैया से भी अधिक थके हारे टूटे हुए से दिख रहे थे। उनके मुख पर विषाद का ऐसा घनघोर अंधकार मैंने पहले नहीं देखा था, पर आ तो मैं चुका था। बोला, पिताजी की बातें सुनी आपने? भैया ने मेरी ओर देखा। उनकी आंखों की वेदना देखकर मैं सहम गया। लगा भैया को कुछ कहने का अधिकारी मैं नहीं हूँ। मैं चुप खड़ा रहा। सुनी है? भैया धीरे से बोले, तुम शायद मुझसे पूछने आए हो कि मैंने पिताजी को क्यों रोका, क्यों नहीं? हाँ भैया, मैं बोला। स्वर मेरा भी डूबा हुआ था। मैं आपको दोष नहीं देता भैया, पर आपसे इतना पूछना चाहूँगा कि आपकी आशावादी वृत्ति अब क्या कहती है? भैया कुछ देर तक चुप रहे। अंत में धीरे से बोले, मैं अब क्या कहूँ रमेश, जो मैंने कहा एक बात भी तो पूरी नहीं कर सका। मैंने नई गाड़ी की बात कही थी तुमसे। मैं मजाक नहीं करता, गंभीरता से पूछता हूँ, हम पिताजी से भिन्न हैं कि नहीं? हमारी गाड़ी नहीं है कि नहीं? मैं भैया का प्रश्न समझ न सका और जरा सा क्रोध भी आया कि ऐसी स्थिति में भी भैया अपने रूपक छोड़ने को तैयार नहीं है, पर क्रोध व्यर्थ था। हाँ, मैंने संक्षिप्त उत्तर दिया। पर रमेश, भैया का स्वर और भी उदास हो गया। यह मैं आज जान पाया हूँ कि हमारा gaadiwan नया नहीं है, वह तो पुराना ही है। हाँ भैया, मैं और कुछ न कह सका। मेरी बात समझते हो ना? मैंने देखा भैया शायद मुस्कुराने की चेष्टा कर रहे थे और इसी प्रयत्न में उनकी आंखों में अश्रु चमक आए थे। तो यही था कहानी। आशा है आप लोगों को सारा पार्ट अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और आप मेरे चैनल DEVZ NAGRI को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाती रहूँगी। लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि यह कैसा लगा। धन्यवाद।